नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम आपको बताएंगे ब्लड कैंसर के बारे में। ये एक ऐसा खतरनाक बीमारी है जो किसी की उम्र के व्यक्ति को भी प्रभावित कर सकती है। सेल्स में बदलाव होने की वजह से कैंसर काफी तेजी से बढ़ने लगता है और ट्यूमर में तब्दील हो जाता है, जो शरीर में किसी भी हिस्से को प्रभावित कर सकता है। एडल्ट्स की तरह बच्चों को भी कैंसर हो सकता है, लेकिन इसका कारण क्या है ये अभी तक पता नहीं चल पाया है। बचपन में होने वाले कैंसर को चाइल्डहुड कैंसर कहा जाता है। बच्चों में सबसे ज्यादा होने वाला कैंसर में से एक है leukemia, जिसे ब्लड कैंसर भी कहा जाता है। चलिए अब जानते हैं इस कैंसर के बारे में। leukemia एक बोन मैरो और ब्लड में होने वाला कैंसर है जो बच्चों के लिए सबसे ज्यादा घातक साबित हो सकता है। इसीलिए इस कैंसर के बेहतर इलाज और परिणाम के लिए जल्दी से जल्दी इसका पता लगाना बहुत ही आवश्यक माना जाता है। चलिए बात करते हैं इसके कुछ लक्षणों के बारे में। बच्चों में leukemia की शुरुआत के लक्षण में ये बताया जाता है कि उन्हें बार-बार थकान महसूस होती है, अक्सर इन्फेक्शन का शिकार होना, आसानी से नीला पड़ना, जोड़ों और हड्डियों में दर्द होना, लिम्फ नोड्स में सूजन आना, इसके साथ ही वजन कम होना आदि इस चीज में शामिल है। बच्चों में इनमें से एक या एक से अधिक लक्षण नजर आने लगे तो किसी अन्य बीमारी का संकेत भी हो सकते हैं लक्षण। लेकिन अगर ये लक्षण लगातार बने रहते हैं तो स्थिति बिगड़ने से पहले डॉक्टर से एक बार जरूर सलाह लीजिए। leukemia का जल्दी से जल्दी पता लगाने के लिए नियमित जांच और स्क्रीनिंग कराना आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। बच्चों में ऐसी गंभीर बीमारी का पता लगाने के लिए डॉक्टर अक्सर बच्चों को वार्षिक शारीरिक परीक्षण के दौरान उनका ब्लड टेस्ट करवाते हैं, जिसमें red blood cell, white blood cell और प्लेट्स आदि में कई सारी दिक्कतें अगर आपको देखने को मिले तो इसका ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है। शारीरिक बदलाव के साथ साथ माता-पिता को अपने बच्चों में होने वाले इमोशनल चेंजेस पर भी ध्यान देना चाहिए। बच्चों के द्वारा बार-बार दर्द या थकान या शिकायत या भूख में बदलाव होने की वजह से या पीलापन नजर आने की वजह से भी चाइल्ड स्पेशलिस्ट को संपर्क करना आपके लिए बेहद जरूरी होता है। अपनी फैमिली मेडिकल इतिहास के बारे में भी जानकारी होना आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। परिवार में किसी नजदीकी रिश्तेदार को कैंसर होना बच्चों में इसके खतरे का और भी बढ़ावा दे सकता है। जेनेटिक कारणों के कारण leukemia का खतरा और भी बच्चों में बढ़ता चला नजर आता है। इसलिए अपने परिवार के मेडिकल इतिहास के बारे में अपने डॉक्टर को जरूर बताइए ताकि आपके बच्चों में मौजूदा इस रिस्क फैक्टर को बेहतर तरीके से इलाज करवाया जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।